ओन्लाइन क्लासेज में आप सभी विद्यार्थियों का स्वागत है बीए पार्ट सेकंड के लिए आज की क्लास है विशह है भूगोल प्रायोगिक और मैं डॉक्टर वेद्प्रकास यादव आज के टॉपिक द्वी विमारेक और द्वी विमारेक में भी वर्ग आरेक के उपर व्याख्यान देने के लिए आपके शामने उपस्थित हूँ द्वी विमारेक में हमने आपको बताया था इससे पहले आरेकों की जब चर्चा हुई थी कि द्वी विमारेकों में दो मापों जैसे लंबाई और चोडाई कि हम गणना करते हैं और उसकी गणना के बाद छेत्रफल के द्वारा हम मूल्यों का प्रदर्शन करते हैं और इसी कारण से इन आरेकों को क्षेत्रफल आरेक के नाम से भी जानते हैं द्वी विमारेक को टू डामेंसनल डाइगराम को क्षेत्रफल आरेक एरिया डाइगराम की संग्यावी दी जाती है चूंकि इन में इस्तंभों, वरत्तों, वरत्तखंडों इत्यादी के द्वारा जो हमारे दिये गई मूल हैं उनको क्षेत्रफल के अनपात में विप्त किया जाता है इसलिए ये क्षेत्रफल आरेक भी कहलाते हैं इनके अनेक प्रकार हो सकते हैं वर्ग आरेक है, आयत आरेक है, ब्रत आरेक है, चक्र आरेक है, आदी आदी आज गा जो हमारा टोपिक रहेगा वो टोपिक रहेगा वर्ग आरेक और वर्ग आरेक के भी दो भेद हैं एक एकाई वर्ग आरेक है जिसको हम अंग्रेजी में कहते हैं unit square diagram और दूसरा है वर्गाकार block आरेक square block diagram इनके उपर आज हम चप्चा करेंगे हमारा व्याक्षा नीशी पर आधारित होगा मैं डॉक्टर वेद प्रकाश यादव एसोशेट प्रोफेसर गॉर्मेंट आर्ट्स कोलेज अलवर इसके उपर अपना व्याक्षा नाज दूँगा एक विम आरेक में भी आपने देखा होगा हमने इस्तंब लिये थे लेकिन वहाँ इस्तंबों की जो मोटाई थी उसका उद्देश केवल आरेक को आकरशक बनाना होता था वहाँ दिये गए मूल्यों से उस इस्तंब की मोटाई का कोई तालमेल नहीं था हम मोटाई अपनी सुविधा से अपनी इच्छानुशार जो आकरशक लगे उस साइज में हम लिया करते थे और तमाम इस्तंबों की मोटाई समान होती थी लेकिन यहां हम एक बार फिर आपको बता रहे हैं कि लंबाई और चोड़ाई दोनों एक निश्ची तनपात में ली जाती हैं मापक के अंसार ली जाती हैं और उनका जो आकार है वो दिये गए आकड़ों और जो आपके पास सरफेस है जैसे कागाज डाइन सीट तो उसकी स माइज को द्यान में रखते वे लेना होता है तो अब हम चर्चा करते हैं इकाई वर आरेक की यूनिट स्प्यठी डाइग्राम इसमें दिये हुए मूले हैं दिये वही मूलियों को हम ध्यान में रखते वे एक उचित मापनी मान लेते हैं और उचित मापनी लेकर के दिये गए मूल्यों की बराबर हम इकाई वर्गों की संख्या ग्याद करते हैं चूंकि इसमें प्रत्यक जो तक्व दिया गया है उस तक्व से सम्मंदित जो हमने वर्गों की संख्या निकाली है उतने ही वर्ग बनाने होते हैं यूनिट स्केल डायग्राम इसका नाम इसलिए स्केल के अंसार इसकी यूनिट की संख्या निकाली जाती है और उतने ही यूनिट हम डायग्राम में बनाते हैं और इसके पस्चात ये जो समान आकार वाले वर्गों की संख्या जबा गई है तो इन वर्गों की उस संख्या को एक निश्चित अंतराल पर हम पास पास एक सीध में समान दूरी को रखते वे समान अंतर को रखते वे बना देते हैं वर्ग बनाने की विधिया आप जानते हैं वर्ग में चारों भुजाएं बराबर होती हैं वर्ग के चारों कौन समकौन होते हैं इस बात का विशेश थ्यान रखना होता है यदि आपकी कहीं भुजा में लंबाई में चोड़ाई में अंतरा गया है यदि आपके वर्ग को बन नहीं नहीं सकता जब तक कि वर्ग के ये गुण उसमें मौजूद ना हो इस बात को आपको विशेश ध्यान रखना होता है कि वर्ग की चारों भुजाएं बराबर हो और चारों कौन समकौन बने तभी वर्ग ठीक बन पाएगा इस आरेक का सबसे बड़ा गुण यह है कि इसमें वर्गों की संख्या को गिन लेने मात्र से हम आंकडों का जो विस्तार है किस मद में कितना आंकडा दिया है वो सब जान लेते हैं वर्गों की शंख्या गिनकर के जो प्रदर्शी तांकड़े हैं उनका मान हम सरलता पूर्वत निकाल सकते हैं यह इस इकाई वर्गारेक की सबसे बड़ी विशेश्चता है एक उधारन हम जैसे लेते हैं मान लीजिए कि किसी देश में अनाजों का उत्पादन वर्ष दोहजार उननीस दोहजार बीस में इस प्रकार से रहा जैसे अनाज ले दी हमने गेहूं जुआर चावल मक्का जो बाजरा और उनका उत्पादन हमने मिलियन टन में दिया हुआ है वो उत्पादन हमने लिख लिया तो जैसे गेहूं का उत्पादन मान लीजिए 35 मिलियन टन है चावल का मान लीजिए 53.5 मिलियन टन जुआर का मान लीजिए 11.5 मिलियन टन बाजरा 5.5 मिलियन टन मक्का 6.5 मिलियन टन और जोग 2 मिलियन टन है अब इसमें हमने एक स्केल माना और हमने हमारे आंकडों के विस्तार को देखते वे मान लीजिए ऐसा मान लिया कि हमारा जो उत्पादन है विभन नाजों का उस उत्पादन में हमने एक मिलियन टन के बराबर एक इकाई वर्ग लिया तो यह हमारा स्केल हो गया एक मिलियन वर्ग बराबर एक एक मिलियन टन बराबर एक इकाई वर्ग तो अब हम इकाई वर्गों की संख्या इसमें निकाल लेंगे चूंकि यहां हमने एक इकाई वर्ग बरावर एक मिलियन टन लिया है और उत्पादन भी मिलियन टन में है इसलिए हमारे जितने भी अनाज दिये हैं उसका जो उत्पादन है उत्पादन में जो मिलियन टन की संख्या है उतनी हमारी इकाई वर्गों की संख्या हो जाएगी इकाई वर्गों की संख्या हमारे पास निकल करके आ जाती है तो हम एक 36 रेखा खैसते हैं और 36 रेखा के उपर हम देखते हैं कि हम जो वर्ग बना रहे हैं उन वर्गों की संख्या कितनी आएगी उन वर्गों की संख्या के आधार पर और उनकी मोटाई जो हमने निश्चित किये मान लेजिए हम एक इकाई वर्ग के लिए जो वर्ग की भुजा है उसको हम दस्मलाव पांच सेंटीमीटर रखते हैं आदा आदा सेंटीमीटर के हिसाब से हमारा मान लीजिए चावल का उत्पाधन केसे में सरवाधिक है चावल के उत्पाधन के आधार पर उसमें कितने वर्ग बनेंगे तरेपं दस्मलाव 5 तो तरेपंद दस्मलाव 5 कि वर्गों को छाटेN है कि पांच पंक्तियां हम 36 रूप से ले लें और उसी के उपर दस हम लंबवत वर्ग बना दें तो पांच दई 50 वर्ग बन गए और फी जो अंतिम हम पंक्ति 36 रूप से लेंगे उसमें एक वर्ग बन गया उसके उपर ये साड़े तीन वर्ग बन गए कुल साड़े तीन वर्ग बन गए तो साड़े तरेपन हो गए पचास प्लस साड़े तीन बराबर साड़े तरेपन हो गया तो इस तरीके से हम इन वर्गों को एडजेस्ट कर लेते हैं इन वर्गों के बीच की दूरी आपको जितनी रखनी है वो शैतीज और लंबवत बराबर रखनी होती है यह आपको धान देना है शैतीज और लंबवत माल लीजिए आपने 0.2.2 cm रखा है तो दोनों तरब 0.2.2 cm रखना है इसको बनाने का आसान तरीका मैं आपको बताता हूँ 36 रखा के उपर आप पहले 0.5 cm का निशन लगाएं फिर 0.2, फिर 0.5, फिर 0.2, फिर 0.2, फिर 0.2, जितने आपको वर्प बनाने है इस तरह से निशन लगा लिए इसी प्रकार से लंवत जो आपका अक्स है जितने आपको वर्प बनाने है उसी आदार पर 0.5, 0.2, 0.5, 0.2 क आपने निशान लगा लिए इसी तरीके से आपने जो आपके छेती जक्स के उपर देखिए टोटल आपके वर्गों की संख्या कितनी बनेगी वो निशान लगा लें लंबवत अक्स पर भी लगा लें और फिल्म को जो आप ने निशान लगाए हैं उनके आधार पर एक गए हैं उनको मिटा दें एक तरीका तो यह है दूसरा तरीका यह है कि आप इंडिविज्वल एक-एक इकाई वर्ग बनाएं और इकाई वर्ग बना करके उनको इस प्रकार से एड़्जेस्ट करें कि वो एक संबंधित अनाज को प्रदर्शित करें और उपर इसका आप सीरियल लिख दें हिंदी में लिखना चाहें तो आप लिख दें अनाजों का उत्पाधन उसका वर्ष लिख दें जिस खेत्र का उत्पाधन है वह उत्पाधन छे सम्मंदित खेत्र लिख दें नीचे लिख दें आरेक का नाम जैसे इकाई वर्ग आरेक और इंग्लिस में जदी आप लिख रहे हैं तो आप लिख दें production of cereals state का नाम माली ये इंडिया का था तो इन इंडिया और year उसको bracket में दे दें और नीचे फिर आप आरेक का नाम लिख दें unit square diagram इस तरीके से ये आपका unit square diagram बन जाएगा unit square diagram के बनने के बाद आप उनमे black color कर सकते हैं सभी squares में सभी जो unit square हैं उनमें आकरशक लगेगा without color अच्छा नहीं लगता है लेकिन color इसमें जोगराफी में हम विशेश रूप से ये ध्यान रखते हैं कि हम black color का इस्तेमाली black ink का इस्तेमाली ज्यादा करते हैं तो आप black ink किसमें कर दें लेकिन इंक करते समय एक विशेश ध्यान रखने की आवसकता है इंक चुकि ये छोटे छोटे अनेक वर्ग होते हैं इन इकाई वर्गों में इंक करते समय ये विशेश ध्यान रखें कि आपकी शाही आपका जो color है वो वर्ग की boundary के भीतर तो complete उसको ढख दें मतलब पूरा रंग आ जाए boundary के भीतर लेकिन बाहर color जरा भी ना जाए वर्णा तो वर्ग की जो भुजा है वो आकार उसका बदल जाएगा वर्ग की shape बदल जाएगी और इससे आपका जो इकाई वर्ग आरेक है वो आरेक की गुणवत्ता बिगड जाएगी तो ये बात आप ध्यान रखें एक चीज आपको और ध्यान रखनी है जब आरेक बन गया है तो आरेक के कहीं भी जहां जगए आपको मिलती है वहां आप जो scale लिया है उस scale के आकार का एक वर्ग जितने आपने वर्ग बनाए है वैसा ही एक वर्ग अलग से बना करके और उस वर्ग के साथ जितना आपने आकडा लिया है जैसे इस उधान में हमने लिया था एक मिलियन टन तो आप उस वर्ग को अलग से बना दें उसके साथ में लिख दें एक मिलियन टन अंग्रेजी में लिखते हैं तो लिख दें वन मिलियन टन इस तरह से यह आपका एकाई आने वाले वीडियो में हम दूसरा वर्गाकार आरेक लेंगे जिसका नाम होगा वर्गाकार ब्लोक आरेक स्क्वेर ब्लोक डाइग्राम तो डियर स्टुडेंट्स